नमस्कार दोस्तों, मैं हूं OMANDER CHOUDHARY और आप देख रहे हैं हमारे यूट्यूब चैनल ओम एंटरप्राइजेज। तो दोस्तों, Poultry farm का आज उन्नीसवां दिन है और उन्नीसवें दिन पे हमारा फार्म बिल्कुल तैयार हो गया है, रेडी हो गया है, पूरा स्ट्रक्चर रेडी है। यहाँ से लेके यहाँ तक सब जाली भी लग चुकी है और बाहर की लिस्सी जो रह गई थी कल वो भी हो चुकी है। जैसा कि आप देख रहे हैं पूरा फार्म कंप्लीट है। अब बस अंदर के जो ऑटोमेटिक बर्तन वगैरह आने हैं उनमें थोड़ा टाइम लग सकता है। बाकी ये तो बंद है इधर से, चलिए उधर से दिखा देते हैं हम आपको। दोस्तों कल की वीडियो बहुत ख़ास है, कल की वीडियो ज़रूर देखें क्योंकि कल की वीडियो में पूरा एस्टीमेट बना के आपको बताने वाला हूँ कि इसमें कितना खर्चा आया है। थोड़ी वीडियो बड़ी हो सकती है लेकिन देखना ज़रूर दोस्तों। तो बने रहिए मेरे यूट्यूब चैनल पर। हम आपको कुछ लोगों का कमेंट आ रहा था कि इस फार्म की लंबाई चौड़ाई कितनी है, तो मैं बताना चाहूँगा। वैसे मैंने पिछली वीडियो में भी बता दिया है, इस फार्म की लंबाई है 145 फीट और चौड़ाई है 35 फीट। लगभग ये 5000 स्क्वायर फीट का फार्म है जिसमें कि 5000 बच्चे आसानी से पाले जा सकते हैं। दो बाई दो के हमने पाइप लगाए हैं जो ऊपर की तरफ लगे हुए हैं, जो दिख रहे हैं आपको ये, इन्हीं से हमने कैंचियाँ बनाई हैं दोस्तों। और जाली जो हमने लगाई है वो आधा इंची चौकोर जाली लगाई है। और दोस्तों ये जो गाटर हैं ये हमने जो यहाँ से बाहर की जो ऊंचाई है ये, ये आप देख रहे हैं, ये 7 फीट है अंदर से अंदर की यहाँ तक की। और लगभग 7.5 फीट पे हमने ये चादरें रखी हुई हैं नीचे से ऊपर। और बीच की जो दूरी है, जो ऊंचाई है बीच की, बीच की ऊंचाई हमने 10 फीट रखी है, 10 से 10.5 फीट। और ये जो कैंचियाँ हैं, कैंची के पाइप और ये वाले पाइप सब एक ही हैं, दो बाई दो के, 19 किलो वज़न वाले पाइप हैं ये, 20 फुट में 19 के जी वज़न है। तो दोस्तों बने रहिए मेरे यूट्यूब चैनल पर। जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं वो सब्सक्राइब कर दीजिए। यदि मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। आगे भी बहुत अच्छी अच्छी वीडियो आने वाली हैं। ये आप देख रहे हैं कि फार्म अंदर से बिल्कुल रेडी है, बस निप्पल्स आने वाले हैं, ऑटोमेटिक फीडर वगैरह सब लग जाएंगे, तो उनमें थोड़ा टाइम लगेगा। तो जैसे ही आते हैं मैं आपको बताऊंगा दोस्तों। तो तब तक बने रहिए मेरे यूट्यूब चैनल पर। नमस्कार दोस्तों।